हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बेक तो मैं यूट्यूब चैनल मैं स्रेयादे सरकार और मैं फिर्स आप सबके सामने मेरा न्यू वीडियो लेके प्रस्तूत हूँ मेरा ये वीडियो एक्सराइज 1.2 के उपर है मैं एक्सराइज 1.2 इस वीडियो में कवर अब कर लूंगी तो चलिए शुरू करते हैं इस चैप्टर में मतलब इस एक्सराइज में वर्ड प्रॉब्लम्स है मैंने कुछ सिलेक्टिट वर्ड प्रॉब्लम्स ले लिया है और वही कुछ मैं आप इस वीडियो में करा कर दूंगी तो पहला कुश्यन पढ़ते हैं हम लोग एक बुक एग्जिशिशन वस हैल फर फोर देज इने स्कूल एक बुक एग्जिशिशन चार दिन के लिए स्कूल में अर्गनाइज किया गया था था नंबर अफ टिकेट्स सोल अध गांटर ऑन फोर्स सेकंट थर्ड और फिनल देज वस रस्पेटिवली 1094, 1812, 2050 and 2751 फाइन तोटल नंबर अफ टिकेट्स सोल अन ओल फोर देज हमें पूछा गया है हमें बताया गया है कि चार दिन में किस किस दिन में कितने कितने टिकेट्स बिके हैं कितना टिकेट्स बिका है वो बताया गया है पहले दिन में 1094, 2nd दिन में वह 1812, 3rd day में, 2050 और फाइनल जो 4 दे था, उसमें 2751 टिकेट बिका है तो हमें आपे पूछा गया है कि चार दिन को मला के, मतलब आपे आपको एडिशन करना है तो कितना टिकेट चार दिन में मला के बिका है, तो चलिए हम भी हम लोग answer करते हैं और answer करने से पहले मैं आपको बता दिना चाहूंगी कि word problems के लिए आपको sentence में answer लिखना है तो मैं आपको लिख के बताती हूँ the number of tickets sold on the first day equal to 1094 यहां दिया है अपका 1094 तो हम लिख लिया तो कुछ इस तरह से आपको sentence में लिखना है सब कुछ यहां पे हम लोगों को भी add करना है इसमें simply add करना है तो हम लोग add कर लेंगे first day के लिए दिया गया है 1094 इसमें एक बात है आप जब भी add करेंगे तो पहले जो last digit है वो लिखिएगा मैंने पहले लिख दिया जो भी हो आप लोग यह गलती कभी मत करना पहले last digit लिखना फिर सामने का लिखना जैसे ऐसे करके लिखना है आपको two five zero two इस तरह से लिखने से आपका answer गलत नहीं आएगा वरना अगर अगर कोई four digit का नहीं होके सारा three digit का भी कोई हो सकता है तब आपका answer गलत आजाएगा इसमें four plus two plus one seven nine plus one ten five plus five ten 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 plus ten twenty twenty का sorry zero होगा इसमे two केरी होगा eight plus two ten ten plus seven seventeen seventeen one केरी होगा one plus one two two plus one three three plus two five five plus two seven तो आपका ये answer है मैं क्यों बता रहे थी कि आपको last digit से लिखना है मतलब करने के time में add करने के time because मैं example देती हूँ अगर कहीं पे ये numbers नहीं होके ऐसा numbers हुआ like two thousand five hundred sorry two thousand fifty four okay two thousand fifty four five hundred eighty two तो अगर आप पहले से लिखना start करें और गलती से आप लोगों ने ये नहीं लिखे ऐसा लिख दिया तब ये answer wrong आजाएगा जबकि ये correct है और ये wrong है तो ये गलती कभी नहीं करना है इसका answer आजाएगा आपका six thirteen one five six two two six three six ये correct है और ये गलत है इसमें five hundred five आगया आगया तो इसमें seven thousand आजाएगा देखिए seven eight seven thousand eight hundred seventy four answer आया जब ये गलत है और ये है सही answer तो ये गलती कभी मत कीजिएगा तो ये हमारा next question है इस question में लिखा है in an election the successful candidate registered five lakh seventy seven thousand five hundred votes and his nearest rival secured three lakh forty eight thousand seven hundred votes तो यहां बोला गया है कि एक election में candidate को जीतने के लिए चाहिए five lakh seventy seven thousand five hundred votes जबकि अभी तर उसको मिले है three lakh forty eight thousand seven hundred votes तो हमें पूछा गया है कि कितने margin मतलब कितना और votes चाहिए उस candidate को जीतने के लिए तो चली करते हैं मतलब यहां पर आपको subtraction करना है समझ में तो आ गया होगा आपको हमें five lakh seventy seven thousand five hundred में से three lakh forty eight thousand seven hundred को subtract करना है जितना value आता है उतना votes चाहिए candidate को जितने के लिए तो करते हैं भी हमने यहां पर sentence में लिख लिया है जितना votes उसको चाहिए था total जितने के लिए जितना उसको मिला है अभी तक मतलब और अभी कितना चाहिए और उसको vote तकि वन जीत जाए election वह हमें निकालना है तो चलिए हम लोग निकाल लेते हैं तो यहाँ पर हम लोगों नहीं लिख लिया है अभी निकाल लेते हैं 0 से 0 जाएगा तो 0 ही बचेगा यहाँ पर भी 0 होगा यहाँ पर होगा 15-7 यानि की बच्छे आपके पास 8 यहाँ पर आपके पास 16-8 मतलब 80 बचेगा यहाँ पे आपके पास 6-4 यानि कि 2 बचेगा यहाँ पे 5-3 2 बचेगा आगे बात समच में यह है आपका total vote जीतने के लिए चाहिए उस candidate को next question है हमारा find the difference between the greatest and the least 5-digit number that can be written using the digit 6-2 7-4-3 each only once तो हमें आपे एक इन digits को लेके एक greatest number बनाने के लिए बोला है और एक smallest number बनाने के लिए बोला है smallest number को लोग least number भी बोल सकते हैं मैंने smallest and greatest number के बारे में लास्ट वीडियो में बताया था subscribe किया था अगर आपने नहीं देखा है वीडियो तो प्लीज देखीजेगा description में मैंने link किया है तो अभी करते हैं हम लोगे solve इसमें करना क्या है इसमें हमें पूछा है कि greatest number पहले एक बनाना इससे इससे greatest number क्या बन सकता है 7 सबसे बढ़ा है हमें मतलब descending order में हमें एक बनाना है number और फिर और एक number बनाना है ascending order में ascending order छोटे से लेके बरे तक जाएगा और descending order बरे से लेके छोटे नमबर तक मतलब दीजिट से तक बनेगा फिर उन दोनों को बना के हमें जो बरा डीजिट है जो greatest number है उससे least number को minus करना है subtract करना है subtract करके जो value मिलेगा वही है उन दोनों के बीच में difference ओके समझ में आ गया होगा I guess मैं फिर से repeat कर चीऊ हमें पहले एक greatest value बनाना है और एक least value बनाना है इन दीजिट से फिर बना के जो greatest number है उसको least number से subtract करना है subtract करते ही जो value हमको मिलेगा वही है greatest and least number के बीच difference I guess अभी समझ आ गया होगा आपको अभी कर लेते हैं तो अभी हम लोगों ने हमारे answer को sentence में लिख लिया है हमने पहले greatest value greatest number बना लिया है 76,432 होगा इन दीजिट से greatest number और least number हमारा है 23,467 तो अभी हमें इन दोनों के बीच में difference निकालना है तो अभी हम लोगों इसको subtract कर लेंगे 12 से 7 गया तो 5 बचता है 12 से 6 गया तो 6 बचता है 13 से 4 गया 9 बचेगा 5 से 3 गया तो 2 बचेगा 7 से 2 गया तो 5 बचेगा तो इतना है greatest and least number के बीच difference clear तो अम लोग हमार निक्स के तरफ मूफ करते हैं इस question में हम बताएगा है इस question में हम बताएगा है at 1200 रुपीज इच how many money will remain after with her after the purchase मतलब हमें पूचेगा है एक merchant के पास 78,592 रुपीज है और उसमें से उन्होंने 40 radio set का order दिया है जो एक का जो amount है वो है 1200 रुपीज तो 40 radio खरीदने के बाद उनके पास कितना पैसा बचेगा तो यह बहुत simple है हमें पहले 40 radios into उसके amount के साथ हमें multiply करना है जितना हमारे पास quantity है उसके साथ हमें multiply करना है उसके बाद multiply करके जितना value निकलता है उसको हमें उस merchant के बास जितने पैसे उससे subtract करना है और जो amount मतलब जो value निकलता है वही amount merchant के पास purchase करने के बाद बचेगा clear? मैं खरके बताती हूँ यह हम लोगों ने answer sentence में लिख लिया है और यहाँ पर हम लोगों ने multiply करके दिखाया है मैंने कितना cost लगेगा 40 radio set के लिए उन merchant को अभी हमें निकालना है कितना पैसा उनके पास बचेगा after purchasing purchase करने के बाद उनके पास कितना पैसा, कितना amount बचेगा वो हमको निकालना है यह तो बहुत easy है 2 से 0 गया तो 2 2 बचता है 9, 9 से 0 गया तो 9 बचेगा, 5 से 0 गया तो 5 8 से 8 गया तो 0 7 से 4 गया तो 3 of course, तो इतना amount उनके पास बचेगा after purchasing 40 radios, ओकी clear? तो इस question को करने से पहले हमें conversion table के बारे में जाना जरूरी है, सबको conversion table के बारे में पता तो होना अच्छी है पर फिर भी मैं एक बार conversion table के बारे में तो यह आपका conversion table यहापे आप देख सकता है 1 cm equal to 10 mm 1 m equal to 100 cm 1 km equal to 1000 m, 1 kg equal to 1000 gram 1 liter equal to 1000 ml यह वैसे पताने की बाद तो नहीं है क्योंकि यह आप 4-5 में तो सबको पता होना चाहिए बस मैंने ऐसे basic के लिए दिखा दिया तक कि आप सबको याद आजाए तो फिर सब बता देख 1 cm equal to 10 mm 1 m equal to 100 cm 1 km equal to 1000 m 1 kg equal to 1000 gram 1 liter equal to 1000 mm I hope सबको याद आगया होगा तो अभी question के और आगे बढ़ता है question में हमें बताया गया to stitch a shirt 2 m and 15 cm cloth is needed out of 40 m cloth how many shirt can be stitched and how much cloth will remain तो हमें ही बताया गया है कि एक shirt को बनाने के लिए 2 m 15 cm cloth चाहिए होता है और उनके पास है 40 m cloth तो 40 m cloth से हम कितने shirts बना सकते है और कितना बच्च आएगा यहाँ पर हमें friends 2 time मिला है many and much इन दोने में difference क्या है many जब भी आएगा तब आपको समझ जाना है या तो आपे division होगा या तो आपे multiplication होगा और जब much आएगा तब आपको समझ जाना है कि या तो आपे addition होगा या तो आपे subtraction होगा इन दोनों में से कोई एक होगा ये बात एकदम याज रखना है हमेशा much और many में difference तो अभी हम लोग करता है करने से पहले मैं आपको थोड़ा आइडिया दे देती हो 2 m, 2 m को हमें पहले conversion table में क्या था 200 के साथ हमारे पास या पे 15 cm भी दिया गया है तो हमारे पास तो आपको आज जाएगा 215 cm एक शर्ट को बनाने के लिए हमें चाहिए 215 cm cloth और हमें हमें दिया है 40 m cloth 40 m को भी हमें cm में convert करना है 40 m equal to 4000 cm 40 into 100 equal to 4000 cm clear तो हमें क्या करना है पहले 4000 को 215 से डिवाइट करना है डिवाइट करके जो भी value मिलेगा उतना shirts हमें बनाना है उतना मतलब हमारे पास उतनी shirts बनेंगे 40 m cloth से हमारे पास उतना shirt बनेगा और 40 m से हमें उतनी shirt को के कप्रों कप्रे को माइनिस कर देना है मतलब सब्ट्रेक कर देना है मतलब हम क्या करेंगे पहले shirt निकाल लेंगे कितना shirt बनता है मालीची आपका है पे 10 shirt बनता है तो आप क्या करेंगे 2150 cm इंटू 10 कर देंगे 10 करने के बाद कितना आ जाएगा आपका 2150 cm आ जाएगा जितना बच्चे का value उतना ही आपका cloth बच्चे का clear समझ में आ गया होगा अभी हम लोग answer कर लेते है तो यहां मैंने answer कर दिया है आप देख सकते हैं मैंने पहले हापे conversion table का use करके meter से centimeter में convert कर लिया है और फिर मैंने shirts निकाल लिया है और divide करने के बाद मुझे 18 shirts मिले है 18 shirts बनेंगे इतने 40 meter cloth से 18 shirts बनेंगे फिर हमें क्या करना है 18 into 215 करना है मतलब उतना cloth लगा है हमें 18 shirts बनाने के लिए फिर हम क्या क्या यापे हमें पूछा गया question में कितने cloth बचेंगे आफ्टर मतलब बनाने के बाद सीच करने के बाद कितने cloth बचेंगे हमने क्या किया 4000 से 3870 को minus कर दिया subtract कर दिया और जितना बच्चे का वही होगा हमारा इंस तो हम यहापे देख लेते कितना बच्चे का नहीं यहापे लिख लेते हैं 4000 minus 37 oh sorry 3870 के easy होगा यह तो बहुत easy है कर सकता है आप लोग भी 10 से 7 गया 3 9 से 8 गया 1 मतलब 130 सेंटिमीटर ग्लोड हमारे पास बचेगा 130 सेंटिमीटर को हम लुग 1 मीटर 30 सेंटिमीटर भी लिख सकते है तो हमारा एंस यहापे आ जाएगा 130 सेंटिमीटर या तो हम इसको लिख सकते है 1 मीटर 30 सेंटिमीटर 오케이 clear अब आते हैं next question में तो हमें next question में पूछा गया है next question में आते हम लोग next question में एक glass vessel has 4 liters and 500 ml of curd in how many glasses each of 25 ml capacity can it be filled तो हमें आपे पूछा गया है कि एक glass बताया गया है एक glass एक vessel में 4 liters बताब 4 liters and 500 ml of curd है पहले तो हमें liter को mili liter में convert करना है conversion table के help से one liter कल जो 1000 ml तो 4 liter के लिए मतलब 4 liter के लिए कितना ml होगा simple 4 into 1000 मतलब 4000 ml होगा अब 4000 पहले भी 500 ml था हमें बताया गया है हापे तो कितना होगा 4500 ml of curd है एक vessel में तो हमें पूछा गया है 25 ml के कितने glass बढ़ जाएगा कितने glass बढ़ जाएगा इतने curd से तो बहुत इसी है आपको direct conversion table के help से कितना curd है वो निकाला है मिली लिटर में निकाल के 25 से डिवाइट कर देना है उतनी glass भर जाएगा तो चलिए करते हैं हम दोग तो हम दोग ने answer कर लिया आप देख सकते हैं पहले मैंने लिखा है कॉड कितने कॉड मैंने पहले conversion table के help से मैंने लिटर को मिली लिटर में convert कर लिया है 4500 मिली लिटर आ गया है हमारे पास अब हमने कितने numbers glass हम फिल कर सकता है यह पूछा गया था question में तो मैंने 4500 मिली लिटर को 25 मिली लिटर से divide कर दिया और हमारे पास answer आया 180 यही है answer मतलब इतने ही glass fill होगा, okay? I think no doubt तो I guess अभी कोई doubt नहीं होगा मैंने almost सारा करवा दिया है और बाकी जो remaining है I hope वो कर लेंगे आप लोग क्योंकि मैंने almost जो जो दफ था वो सब करवा दिया है और बाकी शायदा आप लोग कर लेंगे I hope आप लोग को कोई doubt नहीं होगा अगर कोई doubt हुआ तो आप यो comment section में mention कर सकते है या फिर आप मुझे instagram में follow करके मुझे आप टेक्स कर सकते है thanks for watching thank you so much